गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज अपन अध्ययन करेंगे Wage Policy मजदूरी नीति। सेवी वर्गीय प्रबंध के अंतर्गत किसी भी संगठन में कर्मचारियों की मजदूरी सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर होता है। यदि कर्मचारी अपने कार्य के प्रतिफल में पर्याप्त पारिश्रमिक या मजदूरी या सैलरी प्राप्त करते हैं तो वे अपने कार्य के प्रति संतुष्टि का अनुभव करते हैं और संगठन के उद्देश्यों में अधिक से अधिक सहयोग देने का प्रयास करते हैं। तो किसी भी उपक्रम के अंदर, संगठन के अंतर्गत एक सुदृढ़ मजदूरी नीति सेवी वर्गीय प्रबंध का एक मुख्य भाग होती है। अधिकांश श्रम समस्याएँ स्वस्थ मजदूरी नीति के अभाव से ही उत्पन्न होती हैं। किसी एक संस्था में समान प्रकृति के कार्य करने वाले व्यक्तियों को भिन्न भिन्न मजदूरियाँ देना अनुचित ही नहीं, अपितु अव्यवहारिक भी होता है। यद्यपि विभिन्न संगठनों और स्थानों पर मजदूरी नीति में भिन्नता पाई जाती है, लेकिन एक ही संस्था में एक सा कार्य करने वाले श्रमिकों की मजदूरी में किसी प्रकार की भिन्नता नहीं होनी चाहिए। तो मजदूरी निर्माण में सरकार, सेवा नियोजक एवं कर्मचारी गण आदि सभी अपनी अपनी भूमिका निभाते हैं। मजदूरी निर्धारण में इन सभी पक्षकारों का हित निहित होने के कारण स्वस्थ मजदूरी नीति के निर्धारण में तीव्र मतभेद पाया जाता है और मजदूरी नीति का निर्धारण एक महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। भारत जैसे विकासशील राष्ट्र में मजदूरी नीति समस्या को आर्थिक विकास की समस्या से पृथक नहीं किया जा सकता है। संपूर्ण आर्थिक दृष्टिकोण से श्रमिकों के जीवन स्तर में वृद्धि, अतिरिक्त रोजगार के अवसर उपलब्ध होना एवं पूंजी निर्माण आदि की समस्या बनी रहती है। अर्ध प्रेरक दृष्टिकोण से ऐसे मजदूरी ढांचे की स्थापना करना जो आर्थिक विकास को गति दे सके तो ये एक बहुत बड़ी समस्या है। संयंत्र के दृष्टिकोण से ऐसे ढांचे का विकास करना जो उत्पादकता में वृद्धि करने के लिए प्रेरणादायक हो और श्रमिकों की कार्यकुशलता में वृद्धि के लिए उपयोगी हो, एक और ये एक अन्य समस्या है। इस प्रकार ये स्पष्ट है कि मजदूरी ढांचे का निर्धारण करना सरल कार्य नहीं है। मजदूरी नीति निर्धारण करते समय मजदूरी को बुनियादी न्यूनतम मजदूरी यानी बेसिक मिनिमम वेजेस, उचित मजदूरी, फेयर वेज एवं लिविंग वेज, जीवन निर्वाह मजदूरी आदि में विभक्त कर देना चाहिए। भारत में मजदूरी ढांचा बुनियादी मजदूरी और महंगाई भत्ता पर आधारित है, परंतु यह जो स्ट्रक्चर है ये प्रारंभ से ही आलोचना का विषय रहा है। अतः स्वस्थ मजदूरी प्रणाली कुछ आधारभूत सिद्धांतों और विशेषताओं पर आधारित होनी चाहिए।
स्वस्थ मजदूरी प्रणाली निम्नलिखित सिद्धांतों पर आधारित होनी चाहिए, जैसे तुलनात्मक मजदूरियों का सिद्धांत, जीवन निर्वाह लागत का सिद्धांत, उद्योग की भुगतान क्षमता का सिद्धांत, उद्योग की उत्पादकता का सिद्धांत, प्रेरणा का सिद्धांत, समान कार्य के लिए समान मजदूरी का सिद्धांत और उचित तुलना का सिद्धांत। इसमें विभिन्न पदनामों एवं क्षेत्रों में प्रचलित मजदूरी दरों से तुलना की जाती है। तो विदेशों की ये सभी जो सिद्धांत हैं, ये एक अच्छी मजदूरी प्रणाली के अंतर्गत ध्यान में रखे जाने चाहिए और इन सिद्धांतों को अगर ध्यान में रखते जाए तो उचित मजदूरी का निर्धारण किया जा सकता है। विदेशों की भांति भारत में भी विगत एक दशक से मजदूरी निर्धारण में एक नई प्रवृत्ति देखने में आई है और इसे सुविधा की दृष्टि से मीनू मजदूरी यानी मेन्यू वेजेज के नाम से पुकारा जाता है। मेन्यू का शाब्दिक अर्थ है व्यंजन सूची। आप यदि किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो आपको एक मेन्यू कार्ड दिया जाता है जिस पर वहाँ उपलब्ध व्यंजनों के नाम एवं कीमत अंकित होते हैं। तो आप भोजन के लिए आदेश देते समय अपनी जेब की सीमा खर्च करने की क्षमता के अनुसार मेन्यू कार्ड में से उत्तम व्यंजनों का चयन करते हैं। इसी प्रकार मेन्यू मजदूरी में मजदूरी के मद के अंतर्गत होने वाले कुल खर्च की सीमा आपसी समझौते एवं ऊपर वर्णित सिद्धांतों के अनुसार निर्धारित कर ली जाती है। तो उस सीमा के अंतर्गत कार्मिक को मजदूरी के विभिन्न घटकों के निर्धारण की छूट दे दी जाती है और कार्मिक अपनी आवश्यकता, अन्य स्रोतों से प्राप्त आय, आयकर का कुल भार आदि को ध्यान में रखकर मजदूरी के विभिन्न घटकों का निर्धारण करता है। रेस्टोरेंट में भोजन आदेश देने की एक अन्य प्रचलित प्रणाली है थाली प्रथा। मेन्यू मजदूरी प्रणाली को और अधिक अच्छी प्रकार से समझने के उद्देश्य से इसकी प्रकृति को भी समझना हितकर होगा। थाली प्रथा में परोसे जाने वाले व्यंजन निर्धारित होते हैं, आप उसमें फेरबदल नहीं कर सकते। इसी प्रकार मजदूरी के विभिन्न घटक मेन्यू प्रणाली के चलन में आने से पूर्व निर्धारित होते थे, कार्मिक को उनके फेरबदल करने की स्वतंत्रता नहीं थी। तो ये उल्लेख करना आवश्यक है कि मजदूरी के मेन्यू प्रणाली उच्च प्रबंधकों के क्षेत्र में ही प्रचलित एवं लोकप्रिय है। निचले स्तर पर अधिकांशतः थाली प्रणाली के आधार पर मजदूरी निर्धारण का कार्य किया जाता है। अब हम देखते हैं संतोषप्रद मजदूरी प्रणाली की कोई क्या विशेषताएँ हो सकती हैं। Characteristics of satisfactory wage system. श्रम मजदूरी श्रमिकों की आजीविका का साधन होती हैं और उन्हें कार्य के प्रति स्वैच्छिक सहयोग देने के लिए प्रेरित करती हैं। अच्छी मजदूरी प्रणाली श्रमिकों की कार्य क्षमता में वृद्धि करती हैं, उनके जीवन स्तर को उच्च बनाती हैं, उत्पादन की मात्रा में वृद्धि करती हैं और सौहार्दपूर्ण औद्योगिक संबंधों की स्थापना करती हैं।
अस्वस्थ और अव्यावहारिक मजदूरी प्रणाली एक ओर तो श्रमिकों की कार्यक्षमता का हनन करती है, उनके सामाजिक जीवन एवं परिवार का शोषण करती हैं और दूसरी ओर अनेक औद्योगिक विवादों को जन्म देती हैं, जिससे उत्पादन में शिथिलता आती है और देश का औद्योगिक विकास रुक सा जाता है और चारों ओर अशांति का साम्राज्य व्याप्त हो जाता है। तो इसलिए श्रम संघ की समय समय पर प्रचलित मजदूरी प्रणाली का विरोध करते हैं तथा सुदृढ़ मजदूरी प्रणाली की स्थापना पर जोर देते हैं। तो एक संतोषप्रद मजदूरी प्रणाली में आ, कुछ इस प्रकार की निम्न बातें सम्मिलित होनी चाहिए, जैसे श्रमिकों को प्रदान की जाने वाली मजदूरी उनके जीवन स्तर के निर्वाह के योग्य होनी चाहिए। एक श्रमिक को अन्य उद्योग में समान प्रकृति के कार्य करने वाले श्रमिक के बराबर मजदूरी प्रदान की जानी चाहिए। मजदूरी प्रणाली में न्यूनतम मजदूरी प्रदान करने की व्यवस्था होनी चाहिए, जिससे एक ओर तो सेवा नियोजक श्रमिकों का शोषण न कर सके और दूसरी ओर श्रमिक प्रतिकूल दशाओं में अपना जीवन यापन कर सके। मजदूरी भुगतान प्रणाली श्रमिकों की योग्यता अनुसार होनी चाहिए। कुशल और अकुशल श्रमिकों को एक ही आधार पर मजदूरी देना न्याय संगत नहीं कहा जा सकता है। एक ही आधार पर मजदूरी का भुगतान करने से न तो कुशल श्रमिकों की कार्यकुशलता में वृद्धि होती है और न ही अकुशल श्रमिक अपनी कार्य क्षमता में वृद्धि करने का प्रयास करते हैं। अतः अधिक कार्यकुशल श्रमिक को अधिक मजदूरी और अकुशल श्रमिक को कम मजदूरी दी जानी चाहिए। अर्थात सब धान बाईस पंसेरी के सिद्धांत को कोई स्थान नहीं दिया जाना चाहिए। मजदूरी के निर्धारण में उपक्रम के भुगतान करने की क्षमता एक महत्वपूर्ण घटक है, जिसे भुलाया नहीं जा सकता। अतः मजदूरी का निर्धारण संस्था की भुगतान क्षमता के आधार पर निर्धारित की जानी चाहिए। मजदूरी निर्धारण प्रणाली श्रमिकों के शीघ्र समझ में आने योग्य होनी चाहिए तथा अभिप्रेरण योजना के अंतर्गत भुगतान की जाने वाली राशि का शीघ्र भुगतान किया जाना चाहिए, जिससे श्रमिक को उसके अतिरिक्त प्रयासों का शीघ्र ही परिणाम स्पष्ट हो जाए। मजदूरी निर्धारण प्रणाली के सरल के साथ साथ मितव्ययी भी होनी चाहिए। मजदूरी की राशि की गणना करने में अधिक समय, श्रम एवं धन नहीं लगना चाहिए। मजदूरी निर्धारण प्रणाली उत्पादन की मात्रा से संबंधित होनी चाहिए। उत्पादन की मात्रा का प्रमाप समय और गति के अध्ययन के आधार पर निश्चित किया जाना चाहिए। स्वैच्छिक भावना जागृत करने के लिए पारितोषण एवं अधिलाभांश आदि की व्यवस्थाएँ भी मजदूरी प्रणाली में होनी चाहिए। किसी उपक्रम द्वारा निर्धारित की गई मजदूरी निर्धारण अन्य समान प्रकृति के कार्य करने वाले उपक्रमों द्वारा अपनाई गई मजदूरी निर्धारण प्रणालियों से तुलना करने योग्य होनी चाहिए।
लेकिन इसका तात्पर्य यह नहीं है कि जब कोई संस्था अधिक मजदूरी या लाभों में से हिस्सा देने की स्थिति में है, तब उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली राशि पर किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध लगाया जाए। मजदूरी निर्धारण प्रणाली लोचशील होनी चाहिए ताकि बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार उनमें परिवर्तन किया जा सके। मजदूरी निर्धारण प्रणाली अनेक विभागों या क्रियात्मक इकाइयों की कार्यकुशलता की तुलना करना संभव होना चाहिए। मजदूरी निर्धारण प्रणाली द्वारा लागत आंकड़ों का एकत्रीकरण शीघ्र और सरल होना चाहिए। इस प्रक्रिया की जानकारी श्रमिकों तथा उनके संघों को होनी चाहिए तथा उपक्रम में प्रत्येक कर्मचारी को अपनी मजदूरी एवं वेतन स्तर का ज्ञान आवश्यक है। मजदूरी निर्धारण प्रणाली में स्टेबिलिटी यानी स्थायित्वता भी होनी चाहिए। अस्थायी एवं परिवर्तनशील मजदूरी निर्धारण प्रणालियों में एक ओर तो श्रमिकों का विश्वास नहीं रहता और दूसरी ओर सेवा नियोजकों को मजदूरी व्ययों का पूर्व अनुमान लगाने में पर्याप्त असुविधाओं का सामना करना पड़ता है। तो ये उपयुक्त बातों के साथ साथ यह भी आवश्यक है कि मजदूरी का भुगतान निश्चित समय पर अवश्य किया जाना चाहिए, अन्यथा श्रमिकों को आर्थिक कठिनाई का सामना करना होता है। तो इस प्रकार से एक अच्छी स्वस्थ मजदूरी नीति का, नीति के अंतर्गत मजदूरी निर्धारण के लिए ये सभी आवश्यक विशेषताएँ इन बातों का इसमें ध्यान रखा जाना चाहिए, तभी संगठन में कर्मचारियों को संतुष्ट किया जा सकता है। और यदि कर्मचारी संतुष्ट हैं तो संगठन के उद्देश्यों को प्राप्त करना एक सफलता की कड़ी माना जाता है। धन्यवाद।